हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका studyhacks चैनल पे। मैं आशा करता हूँ आप सभी स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी तैयारी में जोरों शोरों से लगे होंगे। तो जैसा आपको पता है, अभी हमारी vocab की सीरीज चल रही है जिसमें हम बात करते हैं vocab की एकदम बेसिक लेवल से। इसमें हम खास कर यूज करते हैं Mnemonics टेक्निक का और पिक्चर टेक्निक का। इसका इस्तेमाल हम लोग इसलिए करते हैं ताकि आप जो भी वर्ड पढ़ रहे हो उससे रिलेटेड अगर आपको एक पिक्चर दिखाई जाए या फिर आपको Mnemonics बताया जाए या कोई इडियम फ्रेज है उनको स्टोरी के फॉर्म में आपको अगर पढ़ाया जाए तो आपके दिमाग में वो काफ़ी समय तक रिटेन करके रहती है और आपके लिए समझना भी आसान होता है। आपको लगता है कि हाँ, हम इसको डे टू डे लाइफ में यूज कर सकते हैं, ये इस चीज़ से रिलेटेड है। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं क्या खास है हमारे इस क्लास में, क्या क्या हम लोग खास करने वाले हैं। ठीक है, तो क्या क्या हम डिस्कस करेंगे इस क्लास में। तो सबसे पहले हम लोग डिस्कस करेंगे किसका, Antonyms एंड Synonyms को। ठीक है, हम लोग Antonyms और Synonyms डिस्कस करेंगे जिसमें हार्डली हमें लगेंगे, अ, फाइव टू सिक्स मिनट। ठीक है, उसके बाद हमारा वन वर्ड का सेशन होगा जिसमें हमें थ्री टू फोर मिनट्स लगेंगे। ठीक है, हार्डली इतने मिनट्स लगेंगे। इडियम एंड फ्रेजेस में भी आप, अ, फोर मिनट्स मान लो। ठीक है, फिर एक होता है पेंडोरा बॉक्स जो कि एक स्पेशल है जिसमें आपको रूल्स देखने को मिलेंगे। ठीक है, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रूल्स है exam के लिए। Exam के लिए क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये रूल। फिर हम लोग प्रैक्टिस करेंगे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन vocab के सारे। ठीक है, तो आइए शुरू करते हैं अपने क्लास को और जानते हैं सबसे पहला वर्ड आज का कौन सा है हमारे Antonyms और Synonyms. ठीक है, तो पहला वर्ड है डिसरप्ट। डिसरप्ट मतलब क्या होता है, भंग करना। ठीक है, तो आप किसी भी चीज को जब भंग कर देते हो, ठीक है, कोई एक लाइन में जा रहा है, जैसे चींटी जा रही है, आप उसके बीच में हाथ डाल दो तो उनका जो लाइन होता है वो ब्रेक हो जाता है। ठीक है, तो इसके Synonyms क्या क्या बोल सकते हो आप, ब्रेक बोल सकते हो, इंटरप्ट बोल सकते हो, ऑब्स्ट्रक्ट बोल सकते हो। ठीक है, आपने उसको भंग कर दिया। ठीक है, आप उसके बीच में बाधा ला दो तो चीजें भंग हो जाती है। जैसे कि आप देख पा रहे हो इस पिक्चर से कि जैसे ये सीक्वेंस में गिर रहा था, इस बंदे ने क्या किया कि यहाँ पे हाथ डाल दिया, ऐसे करके हाथ डाल दिया, तो सारे जो सीरीज थे इसके सीक्वेंस थे उसको आपने क्या कर दिया, ब्रेक कर दिया, आपने उसमें बाधा डाल दी, अड़चन डाल दी। ठीक है, तो डिसरप्ट का मतलब ही होता है भंग करना। ठीक है, रप्ट मतलब होता है तोड़ना, जैसे रप्चर आपने पढ़ा होगा, किसी भी चीज को तोड़ देते हैं। ठीक है, जब तोड़ोगे तो चीज भंग हो जाएगी। ठीक है, उसका जो ओरिजिनलिटी रहेगा वो कायम नहीं रहेगा। ठीक है, बात कर ले इसके Antonyms की, तो क्या क्या हो सकता है। तो आप उस चीज को क्या कर दो, फिर से अरेंज कर दो या फिर एडजस्ट कर दो। ठीक है, तो डिसरप्ट के जो Antonyms होंगे वो कौन कौन से हो जाएंगे, एडजस्ट और अरेंज। ठीक है, इसका हम सेंटेंस में भी यूज कर सकते हैं कि can be use sound wave to disrupt these insect. ठीक है, आप इसको यूज कर सकते हो कि can we use sound waves ठीक है, टू इंटरप्ट बोल लो या फिर आप डिसरप्ट बोल लो, चलो यहाँ पे डिसरप्ट ही बोल सक बोल देते हैं, डिसरप्ट क्या, दीज इंसेक्ट्स, ठीक है। तो ऐसे आप इसको सेंटेंस में भी यूज कर सकते हो। आई होप आपको सारी चीजें क्लियर हो गई होगी। तो आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट वर्ड की तरफ। हमारा नेक्स्ट वर्ड जो है वो है डिसेमिनेट। डिसेमिनेट मतलब क्या होता है, फैलाना। किसी भी चीज को जब आप फैलाते हो, ठीक है, आप यहाँ से सेमी पकड़ लो। सेमी मतलब क्या होता है, आधा, ठीक है। कोई भी चीज अधूरा होता है और आपके बारे में कोई अफवाह फैलेगी, ठीक है, वो अधूरी चीज होगी तो वो चीज क्या होगी, फैल जाएगी, ठीक है। जो चीज अधूरा होता है वो ज्यादा फैलता है, ठीक है। आपने कुछ किया नहीं, आधा काम कर दिया, ये बात सारे मोहल्ले में पता चलेगा कि आपको कुछ करना नहीं आता, आपने आधा काम किया। तो डिसेमिनेट मतलब क्या होता है, फैलाना, ठीक है। आप इसको बोल सकते हो डिस्पर्स, स्प्रेड, सर्कुलेट, ठीक है। जंगल की आग की तरह फैल जाएगी आपकी बात, ठीक है। जैसे कम्युनिकेशन में आपको पता होगा कि कम्युनिकेशन कैसे होता है कि यहाँ पे एक रडार होगा, यहाँ पे एक एंटीना होगा, वहां से सिग्नल क्या होता है, चारों ओर फैलता है, ठीक है। तो आप एंटीना से याद रखना कि एंटीना का काम क्या है कि सिग्नल को फैलाना, ठीक है। डिसेमिनेट मतलब भी क्या होता है, फैलाना, डिस्पर्स करना, स्प्रेड करना, सर्कुलेट करना, ठीक है। काफी बार ये आपको करेक्टली स्पेल्ट वाले सेशन में आ जाता है, तो आप इस चीज को याद रखना है कि डिसेमिनेट मतलब क्या है। आप इसको तोड़ो, जैसे ही आप किसी भी वर्ड को तोड़ोगे ना तो आपको उसके वर्ड मीनिंग आसानी से याद हो जाएंगे। डिस लिखना, D I S, semi net, ठीक है। तो डिस सेमी नेट तोड़ तोड़ के आप इसको याद करो तो बहुत ही आसान हो जाएगा और आप करेक्ट इसको लिख भी पाओगे, ठीक है। तो आपका वर्ड मीनिंग वाला पार्ट भी साथ के साथ कंप्लीट हो जाएगा। बात कर ली इसके Antonyms की, तो आपने कुछ ऐसा किया जो बात नहीं फैलना चाहिए था, तो आपको लोगों ने आके कहा, तो आप क्या करते हो, उस चीजों को छुपा देते हो कि नहीं नहीं ऐसा तो मैंने नहीं किया, झूठी अफवाह, हाइड, कंसील, ये सब क्या हो जाएंगे, Antonyms हो जाएंगे किसके, तो डिसेमिनेट के, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट वर्ड है कौन सा है, डिसवेड। डिसवेड मतलब क्या होता है, रोकना, ठीक है। आप यहां से ये वर्ड पकड़ लो, इस, ठीक है। जैसे कि कहीं पे कोई झगड़ा हो रहा होगा, दो लोग आर्ग्यू कर रहे होंगे, ठीक है, तो आप क्या बोलते हो, इस बहुत हो गया, अब इस चीज को रोक दो, अब हम इस चीज को सह नहीं सकते, ठीक है। डिसवेड मतलब रोकना। अगर आप किसी को रोकते हो, ठीक है, तो उसको आप क्या करते हो, डिस्करेज करते हो। कोई अच्छा काम कर रहा है, जैसे कि ये आपके रिलेटिव्स होंगे, वो सब क्या करता है, आपको रोकते हैं, डिसवेड करते हैं, रोकते हैं। स्टॉप, किसी को रोकना, वार्न करना कि नहीं अब बहुत हो गया, अब हल्ला चिल्ला नहीं करना, आप लोग अब रुक जाओ, ठीक है। इस याद रखना इस वर्ड को, इस डिसवेड, तो आसानी से याद हो जाएगा, आपके दिमाग में आ जाएगा। इस कब बोलते हैं, जब हम किसी भी चीज को रोकते हैं कि नहीं अब बहुत हो गया। बात कर लें इसके Antonyms की, तो क्या होगा, परसुएड, ठीक है। डिसुएड का जो Antonyms होगा वो क्या होगा, परसुएड। इनकरेज करना, किसी को प्रोत्साहित करते हो, नहीं नहीं रुको मत, ये चीज करो, बहुत ही अच्छा है। अगर आप कुछ अच्छा काम करते रहते तो आपको परसुएड करते हैं। जैसे कि आप कोई कोर्स होता है उसको परसुएड करते हैं, ठीक है, अच्छा होता है तो आप उसको क्या करते हो, कंटिन्यू करते हो। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डिस्टेस्ट। डिस्टेस्ट मतलब क्या होता है, अरुचि या घृणा। ओहो, जैसे इसको आप देखो डिस, ठीक है, इसको ऐसे पढ़ लो, दिस के सेंस में रख लो, ठीक है। तो इसका टेस्ट, ओह, इसका टेस्ट तो बहुत ही बेकार है, मुझे इससे घृणा हो गई है, ठीक है। लोथिंग, एवर्जन, डिसलाइक, ठीक है, डिसलाइक तो आपको पता ही होगा। तो डिसटेस्ट, डिसलाइक, जिसको लाइक नहीं करते तो डिस लगाया, तो जिसको लाइक नहीं करते, टेस्ट जिसकी टेस्ट अच्छी नहीं लगती डिसटेस्ट, और रुचि, ठीक है। तो जो डिसटेस्ट है ये क्या है, नाउन है, ये नाउन है, याद रखना, ठीक है। बात कर ली इसके Antonyms की, तो जो चीज आपको बहुत अच्छा लगता है, ठीक है, डिसलाइक, लाइकिंग, फॉन्डनेस, जो आपको बहुत ही प्रिय होता है। जैसे बच्चों को अगर ग्रीन वेजिटेबल्स देख लो, देख जैसे देखो इस बच्चों को अगर ग्रीन वेजिटेबल्स दे दो तो वो नहीं खाते, उनके लिए वो डिस्टेस्टफुल होता है। और जैसे ही आइसक्रीम डाल दो तो उनके लिए क्या होता है, फॉन्डनेस, लाइकिंग, टेस्टफुल हो जाता है, ठीक है। चलिए आगे बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डिस्टेस्टफुल, ठीक है। वहां पे हमने देखा अभी क्या वो नाउन था और ये क्या है, एडजेक्टिव है, ठीक है, सेम वर्ड है, ठीक है, ये एडजेक्टिव है वो नाउन था। डिस्टेस्ट का ही एडजेक्टिव है डिस्टेस्टफुल, अरुचिकर, अनप्लीजेंट, अवर्जन, डिसलाइक, ठीक है। Antonyms क्या हो जाएंगे इसके, लाइक, लव, फॉन्डनेस, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट हमारा वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन का सेशन है, ठीक है। तो आज का पहला वन वर्ड वही है जो मैंने आपको होमवर्क में दिया था लास्ट क्लास में, अगर आपको याद हो कि मैंने आपसे पूछा था डीलिंग विथ सेल उसको क्या कहते हैं, और मैंने एक इमेज भी लगाई थी आपके रेफरेंस के लिए, ठीक है। आप सभी ने करेक्ट करेक्ट आंसर किया था। तो उसको क्या कहते हैं, डीलिंग विथ सेल्स को साइटोलॉजी, उसको बोलते हैं कोशिका विज्ञान। जब आप कोशिका के बारे में, सेल के बारे में डिटेल स्टडी करते हो तो उसको बोलते हैं साइटोलॉजी, ठीक है। डीलिंग विथ सेल्स बोलते हैं इसको, ठीक है। जैसे देख पा रहे होंगे ये सेल्स है, तो सेल्स के बारे में कि ये गोल्गी बॉडीज है या ये न्यूक्लियस है, क्या है, सारी चीजें हम स्टडी करते हैं साइटोलॉजी में, ठीक है। नेक्स्ट है डिकेड। डिकेड मतलब क्या होता है, दशक, जो दस साल में आता है, अ पीरियड ऑफ टेन इयर्स, दस साल के पीरियड को क्या बोलते हैं, डिकेड बोलते हैं। सौ साल के सेंचुरी बोलते हैं, ठीक है। ये सब चीज तो आपको पता ही होगा कि हंड्रेड ईयर्स को क्या बोलते हैं, हंड्रेड ईयर्स पीरियड को क्या बोलते हैं, सेंचुरी, ठीक है, याद रखना। जैसे 2020 से 2030 तक पहुंचेंगे तो ये क्या होगा, एक डिकेड होगा। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डिफेमेशन। डिफेमेशन मतलब क्या होता है, मानहानि, ठीक है। डिफेमेशन भी क्या है, नाउन है, ये क्या है, एक नाउन है, ठीक है। तो आपके फेम को क्या करना, हानि पहुंचाना, तो मान हानि, ठीक है। Act of injuring another's reputation by any slanderous communication, ठीक है। तो आपके फेम को या मान को हानि कैसे पहुंचाते हैं, तो जब आपके रेपुटेशन के बारे में हम लोग क्या करें, बुरी बुरी बातें बोले, ठीक है, कुछ ऐसी अपशब्द बोल दें जिससे आपके मान का हानि होगा, ठीक है, उसी को बोलते हैं डिफेमेशन, ठीक है। जैसे देख पा रहे होंगे कि इस बंदे के बारे में ये लोग क्या कर रहे हैं, गलत गलत बातें बोल रहे हैं, ठीक है, तो इसको क्या कर रहे हैं, डिफेम कर रहे हैं। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है डिफेम। तो ये क्या है, ये वर्ब है, याद रखना। डिफेमेशन नाउन है और डिफेम क्या है, वर्ब है। डिफेम मतलब बदनाम करना, ठीक है, इसी का नाउन फॉर्म है डिफेमेशन, ठीक है। तो डिफेम क्या है, टू इंज्योर वंस रेपुटेशन, ठीक है, किसी के रेपुटेशन को आप क्या करो, हानि पहुंचाओ, ठीक है। जैसे देख पा रहे होंगे आप, let's gives a cow angle and defame Bharat Biotech, ठीक है। तो कोविड के समय में भारत बायोटेक को डिफेम करने के लिए नकली दवा बनाई गई थी, ठीक है, ताकि उनका रेपुटेशन क्या हो जाए, खराब हो जाए, ठीक है, रेपुटेशन पे हानि पहुंचे। आई होप आपको चीजें क्लियर हो गई होगी, क्योंकि ये सब इजी इजी वर्ड है। तो आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है डेफियंस। डेफियंस मतलब क्या होता है, अवज्ञा, ठीक है। आप यहाँ से फियांस अलग से, ठीक है, तो फियांसे की बात को क्या करते हैं लोग, अवज्ञा करते हैं, उसकी बात को नहीं मानते, ठीक है। Open refusal to obey orders, ठीक है, जब आप किसी को ओपन रिफ्यूजल दे देते हो कि नहीं मैं ये काम नहीं करूंगा, तुम कितना भी कुछ कर लो मैं तो ये काम नहीं करने वाला, ठीक है, इसी को बोलते हैं डेफियंस। जैसे कि कुछ बच्चे होते हैं वो जिद्दी होते हैं, माँ बोलेगी ये काम कर लो, वो बोलेगी नहीं मैं ये काम नहीं करने को, ठीक है। इसके फेस एक्सप्रेशन आप याद रखना, जब आप इस पिक्चर को माइंड में रखोगे, ठीक है, इसको माइंड में बैठा लो, इस फिगर को भी और इस फिगर को भी, ठीक है। defence से याद रखो डेफियंस, अवज्ञा, नहीं मैं ये चीज नहीं करूंगा, ठीक है, डेफियंस। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं।
नेक्स्ट हमारा इडियम एंड फ्रेजेस का सेशन होता है, ठीक है। तो जिसमें आज का पहला इडियम कौन सा है, came out of his shell, मतलब क्या है, अधिक मिलनसार बनना, ठीक है, बिकम मोर सोशेबल, ठीक है। जब आप अपने सेल से बाहर आते हो, जैसे कि ये शिप है, ये अपने सेल में है, तो कोई किसी को नहीं पता कि सेल के अंदर ये है, कि, कि ये प्रेजेंट है या नहीं है, किसी से मिलजुल नहीं रहा, ये आइसोलेशन में है, ठीक है। लेकिन जब ये अपने सेल से बाहर आएगा, ठीक है, जब शिप ओपन होगा तो जब इसमें मोती चमकेगी तो क्या होगा, सबसे मिलेगा, सबको देखेगा, ठीक है, सब इसको देख पाएंगे, तो क्या हो जाएगा, ये सोशेबल हो जाएगा, ठीक है। तो came out of his shell का मतलब है बिकेम मोर सोशेबल, ठीक है। नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट इडियम कह रहा है कि कांट कट द मस्टर्ड, ठीक है, काम करने में असमर्थ होना, to be unable to do a job, ठीक है। आपको बोला जाए कि मस्टर्ड का दाना है, इसको आप बारीक से काट दो, ठीक है, आपको चाकू पकड़ा दिया जाए, ठीक है, आपको एक चाकू दे दिया जाए, मान लो कि ये एक चाकू है, ठीक है, आपको पकड़ा दिया जाए और बोले कि आप मस्टर्ड को काटो, ठीक है, तो मस्टर्ड बहुत छोटा होता है, आप उसको काटोगे, ठीक है, तो आपसे कटेगा ही नहीं, ठीक है, तो आप काम करने में असमर्थ हो जाओगे। तो इसलिए कहते हैं कांट कट द मस्टर्ड, कि ये तो मस्टर्ड भी नहीं काट पाया, मतलब कि ये काम करने में असमर्थ है, to be unable to do a job, ठीक है। मस्टर्ड से याद रखना, मस्टर्ड के दाने छोटे होते हैं, उसको काटना बहुत ही डिफिकल्ट टास्क है, तो वो कटेगा नहीं जल्दी क्योंकि फिसल जाएगा, ठीक है, तो काम करने में असमर्थ होना, तो आप काम कर नहीं पाओगे, तो आप करने, करने में असमर्थ हो जाओगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि कांट जज a book by its cover, ठीक, ये तो आप लोगों ने बहुत बार पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा, इसके बारे में बताने की कोई जरूरत नहीं है कि केवल बाहरी दिखावे से पूर्वानुमान नहीं लगाना चाहिए, ठीक। जैसे कि आप इस फिगर को देखो कि इस कैरोट के ऊपर का सतह, ऊपर के जो लीफ है, ठीक है, वो बहुत छोटे हैं, तो इसको लग रहा है कि मेरा जो अंदर का जो मेरा कैरोट होगा वो भी छोटा होगा, लेकिन क्या है, ये अंदर से देखो तो ये सबसे बड़ा है। इसे लग रहा है कि इसमें बहुत सारे पत्ते आए हैं, इसके स्टेम्स ज़्यादा हैं, इसमें लीव्स ज़्यादा हैं, तो मेरा कैरेट बड़ा होगा, लेकिन वो छोटा है, ठीक है। तो बाहरी दिखावे से हम किसी चीज़ को जज नहीं कर सकते। We should not जज समथिंग प्राइमरीली ऑन इट्स अपीयरेंस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कैप इन हैंड, मतलब क्या है, सम्मानजनक तरीके से। अगर आपने मूवीज देखी होगी तो जब किसी की डेथ हो जाती है, अच्छे पर्सन होते हैं, तो पुलिस क्या करती है, अपनी कैप उतारती है और हाथ में पकड़ लेती है, ठीक है, ऐसे।
मतलब क्या, उसको सम्मान देते हैं, ठीक है। तो कैप इन हैंड मतलब क्या होता है, सम्मानजनक तरीके से, इन अ रिस्पेक्टफुल मैनर, ठीक। फिर आपको किसी से फंड लेना होगा, ठीक है, तो आप बहुत ही रिस्पेक्टफुल रहोगे उसके प्रति कि सर प्लीज सर हमें फंड की जरूरत है, आप हमें दे दें, ठीक है। जैसे सेंटेंस देख लो, we have to go cap in hand begging for funds, ठीक है, बहुत ही सम्मानजनक तरीके से जाना है उनसे, क्या फंड मांगने। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट है कैपिटल पनिशमेंट। कैपिटल पनिशमेंट मतलब क्या होता है, मृत्यु दंड, ठीक है, डेथ सेंटेंस, ठीक है। आप फांसी का फंदा देखो, इससे आपको याद रहेगा कैपिटल पनिशमेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा पेंडोरा बॉक्स होता है, जिसको हम लोग बोलते हैं भानुमति का पिटारा, ठीक है। उसमें क्या होता है, अगर अभी तक आपने हमारी एक भी क्लास नहीं देखी है तो आपको नहीं पता होगा, लेकिन जिन्होंने देखा उन्हें पता होगा कि जब ये बॉक्स ओपन होता है, एक पेंडोरा बॉक्स होता है, ठीक है, ऐसे की लेके जाते हैं, इसको जब हम इंसर्ट करते हैं, जब ओपन होता है तो उसमें कुछ खास निकलता है, ठीक है। क्या निकलता है खास, तो इसमें से निकलता है हंड्रेड गोल्डन रूल्स, किस चीज के, तो english grammar के, जिसका यूज कहाँ आता है, तो एरर डिटेक्शन और सेंटेंस इंप्रूवमेंट के क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए। और मोस्टली ग्रामर से यही पार्ट आते हैं, ठीक है, मोस्टली ग्रामर में यही रूल्स यूज होते हैं। तो आपका साथ के साथ वोकैब के साथ साथ क्या हो रहा है, english grammar भी रेडी हो रहा है, ठीक। तो आज का रूल क्या कह रहा है, आज हम पढ़ेंगे यूजेज ऑफ एडवर्ब, ठीक है। नाउन, प्रोनाउन, वर्ब, एडजेक्टिव हम लोगों ने ऑलरेडी पहले कर रखा है डिस्कस, अभी हमारे एडवर्ब की चल रही है बात, ठीक है। तो आज का रूल कह रहा है कि एट प्रेजेंट का मतलब क्या होता है, एट प्रेजेंट है, ठीक है। जब आप बोलते हो एट प्रेजेंट मतलब इसी क्षण, ठीक है, ठीक इसी क्षण, न ज्यादा न कम, इसी क्षण, एट प्रेजेंट। और जब आप बोलते हो प्रेजेंटली तो मीन्स होता है शॉर्टली, मतलब कि अभी अभी हुआ छोटे अंतराल पे, ठीक है, हो सकता है थोड़ी देर बाद कर लेंगे या थोड़ी देर पहले हो गया, तो प्रेजेंटली मतलब अब होगा थोड़ी देर में, ठीक है। This should not be confuse, अब कंफ्यूज मत होना कि एट प्रेजेंट और प्रेजेंटली के यूज में, ठीक है। और इसका मतलब भी कि एट प्रेजेंट मतलब एट द प्रेजेंट टाइम, इसी वक्त, ठीक है। और प्रेजेंटली मतलब शॉर्टली, छोटे से अंतराल में, हो सकता है थोड़ी देर बाद भी होगी वो चीज, ठीक है। जैसे सेंटेंस आपको अच्छे से समझ में आएगा कि nothing more can be done presently, कि कुछ खास नहीं किया जा सकता है। तो किसकी बात करो कि अभी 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 अचानक से आप बोल रहे हो कि कुछ करो, तो अभी इसी समय कुछ खास नहीं किया जा सकता है, ठीक है। ऐसा नहीं कि कुछ देर बाद खास नहीं किया जा सकता, कुछ देर बाद तो आप कुछ खास कर ही सकते हो, लेकिन अभी तुरंत इसी क्षण आप कुछ खास नहीं कर सकते हो, तो ये इनकरेक्ट है, ठीक है। ये क्या है, इनकरेक्ट है। इसके जगह प्रेजेंटली की जगह हम लोग क्या यूज करेंगे, प्रेजेंट, ठीक है, कि हाँ इस क्षण कुछ खास नहीं हो सकता। प्रेजेंटली का यूज देख लो, he will come back at present, ठीक है, वो आ जाएगा इसी क्षण। तो ऐसा नहीं है कि प्रकट हो जाएगा इसी क्षण, ठीक है, वो आ जाएगा मतलब कुछ देर में वो आ जाएगा, वो आने वाला ही है, रास्ते में होगा, हो सकता है कि वो नीचे होगा, जीने से नीचे, और आप ऊपर इंतजार कर रहे हो, ठीक है, तो आप बोलोगे कि he will come back at presently, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेक्ट हो जाएगा, प्रेजेंटली, कि हाँ इसी थोड़ी देर में वो आता ही होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट हमारा प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का सेक्शन है, ठीक है, जिसमें हम बात करेंगे CGL 21 जुलाई 2023 के शिफ्ट फर्स्ट की, ठीक है। पहले की हमने ऑलरेडी कर रखी है, अगर आपने अभी तक नहीं देखी है तो आप प्रीवियस क्लास जरूर से जरूर जाके चेक करें Playlist से, ठीक है। तो आज का क्वेश्चन क्या रहा है, पहला क्वेश्चन कि आपको Antonyms बताना है किसका, तो एक्यूटेड का, ठीक है। चार ऑप्शन है, डिस्चार्ज, कन्विक्टेड, प्रेज, कंफर्म, और आपको टाइम मिलेगा सिर्फ और सिर्फ 10 सेकेंड इसको आंसर करने के लिए, और आपका टाइम स्टार्ट होता है अब। तो फटाक से आंसर करिएगा कि क्या होगा इसका करेक्ट आंसर, एक्यूटेड का Antonyms बताना है, ठीक है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, कन्विक्टेड। एक्यूटेड मतलब क्या होता है, निर्दोष साबित होना, ठीक है। जब आप निर्दोष साबित होते हो तो उसी को बोलते हैं एक्यूटेड। आप बोल सकते हो नॉट गिल्टी, ठीक है, जो दोषी ना होगा, ठीक है, जो दोषी ही नहीं है, ठीक है, तो उसको आप क्या कर देते हो, बरी कर देते हो, एक्यूटेड कर देते हो, ठीक है। आप बोल सकते हो एब्सॉल्वेंट, ये सब क्या है, इसके Synonyms है। बात कर ले डिस्चार्ज की, तो डिस्चार्ज मतलब होता है रिहा करना, ठीक है। जैसे आप कोई भी चीज को रिहा करते हो, अपने घर से डिस्चार्ज करते हो, आप उस चीज को रिलीज बोल करते हो, रिलीज बोल लो, और क्या बोलो, लिबरेशन बोल लो, मुक्त कर देते हो। बात कर ले कन्विक्टेड, कन्विक्टेड मतलब क्या होता है, अपराधी, ठीक, क्या होता है, अपराधी। अपराधी कौन होगा, गिल्टी, क्रिमिनल, ठीक है, जो क्या हो, गिल्टी हो।
क्रिमिनल, ये सब क्या हो जाएंगे, इसके सिनोनिम्स हो जाएंगे। और क्या बोल सकते हो, डूम्ड, ठीक है, ये भी इसके सिनोनिम्स है। प्रेज्ड मतलब क्या होता है, प्रशंसा करना, ठीक है, किसी की प्रशंसा करते हो तो इसके मैंने बहुत सारे सिनोनिम्स आपको ऑलरेडी बता रखे हैं, ठीक है। और बता देता हूँ, एक्सटॉल होता है, एडमायर होता है, ये सारी चीजें आपको पहले से भी पता है, ठीक है। कंफर्म मतलब क्या होता है, पुष्टि करना, ठीक है, किसी भी चीज की आप पुष्टि करते हो, आप बोल सकते हो इंडोर्स्ड, ठीक है, ये सब मैं आपको पहले भी करवा रखा हूँ प्रीवियस क्लास में। रेटिफाई, ठीक है, ये सब इसके सिनोनिम्स है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्या आ रहा है कि select the most appropriate synonyms of the word given in bracket, और क्या है वो वर्ड, ल्यूमिनस, ठीक है, इसके आपको क्या बताने सिनोनिम्स, और आपके पास चार ऑप्शन है, इम्प्यूडेंट, ट्रांसीडेंट, स्ट्रीडेंट, रेस्प्लेंडेंट, ठीक है, फटाक से आंसर करना, आपके पास दस सेकंड, ठीक है, फटाक से आंसर करना, बहुत ही इजी है, बहुत बार मैं आपको प्रीवियस क्लास में भी करवा रखा हूँ, ठीक है। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा, रेस्प्लेंडेंट, ठीक है। ल्यूमिनस के जगह पे यहाँ पे आप क्या लिख सकते हो, रेस्प्लेंडेंट, ठीक है। मतलब क्या होता है ल्यूमिनस, मतलब चमकदार, ठीक है, चमकदार, पहले भी आपको मैंने करवा रखा है, ठीक है। फ्लैशी बोल सकते हो आप इसको, और क्या बोल सकते हो, फ्लैशी, रेडिएंट, ठीक है। बात कर ले इम्प्यूडेंट की, तो इम्प्यूडेंट मतलब क्या होता है, दिलेर, ठीक है, जो दिलेर होगा, ब्रेव होगा, आप बोल सकते हो ब्रेव, बोल्ड, ठीक है, और क्या बोल सकते हो, परकी, ये सब मैंने आपको बहुत करवा रखे, बहुत सारे। ट्रांसेंडेंट मतलब क्या होता है, उत्तम, जो सबसे उत्तम क्वालिटी का होगा, ठीक है, आप बोल सकते हो इसको उत्तम। उत्तम हो गया तो क्या होगा, वो चीज परफेक्ट होगा, परफेक्ट बोल सकते हो, एक्सीलेंट बोल सकते हो, ठीक है, और क्या बोल सकते हो, बेस्ट बोल सकते हो, ये सब क्या है इसके सिनोनिम्स है। स्ट्रीडेंट मतलब क्या होता है, तेज, ठीक है, स्ट्रीडेंट मतलब क्या होता है, तेज, जो चीज तेज होगा, फास्ट होगा, फास्ट भी बोल सकते हो, तेज सेंस आता है शार्प का भी, ठीक है, फास्ट होगा, शार्प होगा, ठीक है। रेस्प्लेंडेंट मतलब क्या आता है, ल्यूमिनस, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है, तो आपको बताना है वन वर्ड, ठीक है, ग्रुप ऑफ वर्ड के लिए कि अ ग्रुप ऑफ वर्शिपर्स को क्या कहते हैं, ठीक है। चार ऑप्शन, कंग्रेगेशन, कंसलेशन, कारवां, क्राउड। फटाक से आंसर करना, ठीक है, बहुत ही इजी है आप लोग के लिए, दो चार सेकेंड काफी था, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, कंग्रेगेशन। कंग्रेगेशन किसको बोलते हैं, अ ग्रुप ऑफ वर्शिपर को, ठीक है। कंसलेशन आपको पता है क्या होता है, कलेक्शन ऑफ स्टार्स को बोलते हैं। कारवा भी आपको पता है कि जब क्या होता है, ग्रुप ऑफ पीपल क्या कहते हैं या एनिमल एक साथ कहीं ट्रेवल करते हैं टुगेदर, ठीक है, और वो जर्नी क्या होती है, लंबी होती है। आपने सुना होगा कि हम चलते गए, लोग हमसे जुड़ते गए और कारवा बनता गया। तो लोगों का जुड़ना मतलब ग्रुप ऑफ पीपल जब एक साथ लंबी दूरी तय करते हैं, एक लंबी जर्नी तय करते हैं, उसी को बोलते हैं कारवा, ठीक है। हो सकता है ग्रुप ऑफ पीपल के साथ एनिमल्स भी होंगे, क्राउड मतलब भी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है किसका, तो मॉडेस्ट का, ठीक है। चार ऑप्शन है, डिस्टेंट, ऑब्वियस, कंसीटेड, अनप्रिज्यूमिंग, ठीक है। और आपको मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ दस सेकेंड, फटाक से आंसर करना, आपका टाइम स्टार्ट होता है अब, ठीक है। फटाक से आंसर करना बहुत ही ईजी है ये भी, मॉडेस्ट बहुत बार मैं आपको पढ़ा रखा हूँ। इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर दिया होगा, ठीक है। तो मॉडेस्ट मतलब होता क्या है, मॉडेस्ट मतलब होता है साधारण, साधारण, ठीक है। मॉडेस्ट मतलब क्या होता है, जो साधारण हो, ऑर्डिनरी, ठीक है। मॉडेस्ट बोल लो आप, इसको सिंपल बोल लो, बैनल बोल लो, ठीक है, जेंटल बोल लो, ये सारे इसके क्या है, सिनोनिम्स है।
डिस्टेंट मतलब क्या होता है? दूर। ये मैं आपको प्रीवियस क्लास में बताया था, डिस्टेंस मतलब दूर होता है, आप इसको फार बोल लो। ऑब्वियस मतलब क्या होता है? ऑब्वियस मतलब जो स्पष्ट हो, क्लियर हो, ठीक है, विजुअल हो, इविडेंट हो, अभी ही बताया था इविडेंट, विजुअल हो, इविडेंट हो, एक्सप्लिसिट हो, ठीक है। कंसीटेड कौन होता है? जो हठी होता है, ठीक है, अभिमानी बोल सकते हो, ठीक है। एरोगेंट, ये भी मैंने आपको प्रीवियस क्लास में कराया था, एरोगेंट बहुत सारा बताया था, एरोगेंट, हॉटी, ये मैंने आपको पहले भी करवा रखा है। अनप्रिज्यूमिंग मतलब क्या होता है? निसंदेह, ठीक है, क्या होता है? निसंदेह, जिस पे आपको क्या हो, शक न हो, संदेह नहीं हो, उसी को बोलते हैं निसंदेह, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि आपको ईडियम का मतलब बताना है। ईडियम क्या है? Once in a blue moon. ये बहुत बार ssc ने पूछा है, बहुत ही इजी है, ठीक है, मुझे नहीं लगता कि आपको इसके लिए ज्यादा समय देने की जरूरत है, ठीक है। चार ऑप्शन है, very high, very ancient, very colourful, very rare, ठीक है। फटाक से आंसर कर दिया होगा, अभी तक तो आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? वेरी रेयर, ठीक है। वंस इन ब्लू मून का मतलब होता है वेरी रेयर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या करा है आपको Antonyms बताना है किसका, अनश्योर का, और आप हेल्प ले सकते हो इस सेंटेंस का, ठीक है। और आपको मिलेंगे सिर्फ 10 सेकंड और चार ऑप्शन, ठीक है। ऑप्शन क्या क्या है? सर्टेन, डेट, कस्टमाइज, हैंडीक्राफ्ट, ठीक है। आप बड़ी आसानी से इसको क्या कर सकते हो, एलिमिनेट कर सकते हो ऑप्शन से ही, ठीक है। तो आपका 10 सेकेंड स्टार्ट होता है, अब फटाक से आंसर करना, ठीक है। आई होप अभी तक आप लोगों ने आंसर कर ही दिया होगा, क्योंकि बहुत ही ईजी है, बहुत बार आपने कर, कर रखा है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर किया होगा, ठीक है। अनश्योर का Antonyms क्या होगा? सर्टेन। अनश्योर हो कोई चीज तो क्या है? अनिश्चित है, ठीक है, अनस्टेबल है, अनश्योर है, अनस्टेबल बोल सकते हो, ठीक है, अनस्टीडी बोल सकते हो, जो अस्थिर ना हो। सर्टेन जो निश्चित है, ठीक है, जो निश्चित है, श्योर है, जो चीज फिक्स्ड है, ठीक है, जो बदलेगा नहीं, स्टीडी है, शांत है।
ठीक है, डेट मतलब आपको पता है तारीख होता है, ठीक है। कस्टमाइज जिसको आप स्व निर्धारित करते हो, ठीक है, उसको फिर से अपने तरफ से मॉडिफाई करते हो, कस्टमाइज जिसको आप मॉडिफाई करते हो। हैंडीक्राफ्ट आपको पता है हस्तशिल्प होता है, ठीक है, हस्तशिल्प होता है। क्या होता है? हस्त शिल्प, हाथ से जो चीज बनाई जाती है, हस्त शिल्प, उसी को बोलते हैं हैंडीक्राफ्ट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है किसका, परसीवरेंस का। चार ऑप्शन है, इलोक्वेंसी, ऑब्स्टिनेसी, रेडीनेस, इररेजोल्यूशन, ठीक है। आपको मिलेंगे सिर्फ और सिर्फ 10 सेकंड, फटाक से आंसर, आपका टाइम स्टार्ट होता है। तो इसी के साथ टाइम अप हो चुका है। आई होप आप सभी लोगों ने सही से आंसर कर ही दिया होगा, ठीक है। तो परसीवरेंस मतलब क्या होता है? दृढ़ता, ठीक है, गंभीरता। इसका जो करेक्ट Antonyms होगा वो कौन सा होगा? इररेजोल्यूटर, ठीक है। इररेजोल्यूशन मतलब क्या होगा? आप बोल सकते हो इनस्टेबिलिटी बोल सकते हो, डॉट बोल सकते हो। परसीवरेंस मतलब क्या होगा? दृढ़ता। आप इसको बोल सकते हो परसिस्टेंस, परसिस्टेंस बोल सकते हो और फर्मनेस बोल सकते हो, ठीक है। और क्या बोल सकते हो? फिक्सचर, जो चीज फिक्स हो, जो चीज श्योर होगा, निश्चित हो, ठीक है। इलोक्वेंस मतलब क्या होता है? Art of using language with fluency, ठीक है। ऐसा आर्ट होता है कि आप कोई भी लैंग्वेज बड़ी ही फ्लुएंसी के साथ बोल सकते हो, उसी को बोलते हैं इलोक्वेंसी, ठीक है। ऑब्स्टिनेसी मतलब क्या होता है? ठीक है, तो ऑब्स्टिनेसी भी क्या है, इसके ही Synonyms है, किसके? परसीवरेंस के ही Synonyms है, इसके ही क्या है, Synonyms है। रेडीनेस मतलब क्या होता है? तत्परता, जो एकदम तैयार होगा, ठीक है, जो हमेशा क्या होगा, रेडी होगा, ठीक है। आप बोल सकते हो एलेक्रिटी। इररेजोल्यूशन मतलब क्या होता है? इनस्टेबिलिटी, जो स्टेबल ना हो, इनस्टेबिलिटी। और क्या बोल सकते हो? इनस्टेबिलिटी होगा जो कि बदलता रहे, चेंजेबल भी बोल सकते हो आप, ठीक है। ये सब क्या हो जाएंगे, इसके Synonyms हो जाएंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट कह रहा है कि आपको ईडियम का मतलब बताना है इस सेंटेंस में से, अंडर द क्लाउड, ठीक है। इस ईडियम का मतलब क्या होगा? चार ऑप्शन है, the classmate were dancing together under the rain, ठीक है। सही सही यूज कौन सा है, मतलब कहाँ पे किस सेंस में इसको सही यूज किया गया।
The driver was under suspicion after the police found blood on his car. The Red Fort looks beautiful amidst the cloudy weather and cold atmosphere. It was the best place to sit under the sky with hands full of food. Under the cloud का मतलब क्या होता है? ठीक है, फटाक से आंसर करना। तो इसका करेक्ट आंसर होगा the driver was under suspicion. Under the cloud मतलब क्या होगा? अंडर सस्पिशन। ठीक है, ये हो जाएगा इसका करेक्ट मीनिंग। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। नेक्स्ट आपको Antonyms बताना है किसका, अराइवल का। ये भी बहुत ही इजी है, इसके लिए मुझे नहीं लगता आपको टाइम देना पड़ेगा या ऑप्शन बताने पड़ेंगे। टाइमिंग, इंटरेस्ट, डिपार्चर, अपीयरेंस। फटाक से आंसर करना। ठीक है, आई होप आप सभी लोगों ने आंसर कर दिया होगा। तो अराइवल का Antonyms क्या होगा? डिपार्चर। अराइवल मतलब होता है आगमन और डिपार्चर मतलब क्या होता है? प्रस्थान करना। ठीक है, टाइमिंग मतलब समय, एंट्रेंस मतलब प्रवेश द्वार, अपीयरेंस मतलब उपस्थिति। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात कर लेते हैं। ठीक है, नेक्स्ट आपके लिए एक होमवर्क क्वेश्चन है। क्या है क्वेश्चन कि to give one's authority to another, इसको क्या बोलते हैं? इसके लिए आपको क्या बताना है? ओ डब्ल्यू एस। ठीक है, वन वर्ड बताना है इसके लिए। कब से कब तक? तो क्लास एंड होने के बाद 5:30 पी एम से लेके सेम डे 10 पी एम तक आपको कमेंट करने हैं, ताकि मैं आपके कमेंट अगले दिन इंक्लूड कर पाऊँ। ठीक है, इसके बाद भी करते हो तो मैं उस कमेंट का रिप्लाई भी देता हूँ, या कोई डाउट है तो आप कमेंट कर सकते हो। ठीक है, आपको pdf भी वहीं से मिलेंगे जब आप Telegram चैनल को ज्वाइन करोगे, और Telegram चैनल का लिंक कहाँ है? डिस्क्रिप्शन में। ठीक है, डिस्क्रिप्शन से जाके आप Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हो, जहां पे आपको क्या मिलेगा? pdf। तो आज के लिए बस इतना ही। आज का क्लास आपको कैसा लगा? अगर अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों में शेयर करना ना भूलें जिन्हें vocab पढ़ना है एकदम बेसिक तरीके से और नए तरीके से। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। ठीक है, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, टेक केयर।